एवरीवन, मैं महेंद्र पांडे आप लोगों का अपने YouTube channel Kci Tally specialist में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, टैली का मैं कंप्लीट Video अपलोड कर चुका हूं, बट आज मैं Payroll के लिए एक स्पेशल Video लेकर के आया हूं। कुछ ऐसी कमेंट्स हमें प्राप्त हुई जिसमें कहा गया कि सर Payroll के लिए एक सिंगल Video आप प्रोवाइड करिए, जबकि मैंने Payroll से रिलेटेड दो Video बनाया हुआ है, Payroll पार्ट वन पार्ट टू करके दो वीडियोज़ हैं जिसमें कंप्लीट Payroll बताया गया है। बट मैं आप लोगों की रिक्वेस्ट पर ये एक Video सिंगल Video बना रहा हूँ जिसमें मैं कंप्लीट Payroll का नॉलेज आपको दूंगा। It means Payroll को एक्टिवेट करने से लेकर के Payroll को हम कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं टैली में, तथा Payroll से रिलेटेड Reports को हम कैसे चेक करते हैं, हम पेबल कैसे चेक करते हैं और हम सैलरी को पेमेंट कैसे करते हैं, वो कंप्लीट डिटेल इस Video में आपको मिलेगा। तो Video बहुत ही इंपॉर्टेंट है, Video को बिना स्किप किए आप लास्ट तक देखें और ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस को प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Video अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें तथा बेल आइकन आप जरूर प्रेस कर लें जिससे Video का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो चलिए देखते हैं payroll in Tally, complete payroll single video में। आप देख पा रहे हैं टैली की मेन विंडो पर हम हैं, स्क्रीन पे अवेलेबल है। मैंने एक एग्जांपल में एक कंपनी बना रखा है Payroll नेम से। अभी ये ब्लैंक कंपनी, इसमें कुछ भी नहीं है। Payroll ऑप्शन टैली में बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। जैसे किसी भी कंपनी में एम्प्लॉयज़ को सैलरी पे करना है तो उसके लिए एक बार हम फॉर्मेट तैयार कर लेते हैं, फिर जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं एक बार में ही सबको सैलरी हम डिडक्ट करा देते हैं, किसको कितनी सैलरी देनी है वो ऑटोमेटिक मैनेज हो जाता है और एक्यूरेट होता है। इसमें फिर कोई भी प्रॉब्लम, कहीं से कोई भी प्रॉब्लम नहीं रह जाती है। It means कहीं कोई त्रुटि की संभावना भी नहीं रहती है यदि आपने सारे मास्टर्स अच्छे से क्रिएट कर लिए हैं तो। तो Payroll को यूज़ करने से पहले हम फीचर्स में जा कर के एक्टिवेट करते हैं, जबकि मैं इसमें एक्टिवेट कर चुका हूं, बट आपको मैं बता दूं फीचर्स में जाते हैं, अकाउंटिंग फीचर्स में हम पहुंचते हैं, यहां से हम एंटर करते हुए नीचे आते हैं। मेनू होता है आपका कॉस्ट प्रॉफिट सेंटर मैनेजमेंट, इसमें हम यहाँ Payroll मेंटेन Payroll ऑप्शन को हम यस करते हैं, एंटर करके हम नीचे आते हैं। इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है आपका maintain more than one payroll और कॉस्ट कैटेगरी, इसे भी हम यस कर लेते हैं और एंटर करते हुए हम एक्सेप्ट करें या फिर कंट्रोल ए करके हम सेटिंग को सेव कर लें। यही हम Payroll स्टेटरी डिटेल्स को भी सेट कर लेंगे, उसको हम एक्टिवेट कर लेंगे। स्टेटरी एंड टैक्सेशन में हम चले जाएंगे और एंटर करते हुए हम नीचे आएंगे। यहाँ आप देख पा रहे हैं इनेबल Payroll स्टेटरी, तो इसे हम यहाँ से यस करेंगे और set alter payroll statutory details को भी हम यहाँ से यस कर लेंगे। आप देख पा रहे हैं आपके सामने Payroll स्टेटरी डिटेल्स का व्यू आ गया। यहाँ देखें आप प्रोविडेंट फंड, जिसे हम EPF कहते हैं, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, जिस जो कंपनी प्रोविडेंट फंड देती है एम्प्लॉयज़ का पीएफ कटता है उनके सैलरी से। चूँकि हर कंपनी पीएफ प्रोवाइड नहीं करती है, तो यदि पीएफ कट रहा है, लिमिटेड फर्म है तो पीएफ कट रहा है, तो उसका एक जो पीएफ का रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट होगा वहां आपको company code, company account group code तथा कंपनी सिक्योरिटी कोड आपको प्रोवाइड होगा, वो आप वहां से देख करके डाल सकते हैं। मैंने ऐसा एग्जाम्पल में कुछ डाल रखा है, यहाँ पर एक फॉर्मेट बना करके हमने रख दिया है।
वैसे भी अगर किसी कंपनी में आप जॉब करोगे तो कंपनी में सारी चीज़ें पहले से ही मैनेज रहती हैं। अगर पहले से नहीं है तो आप इसको खुद कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट को जो हार्ड कॉपी आपके पास डॉक्यूमेंट होगा उससे देख करके आप इसको सेट कर सकते हैं। एंटर करते हुए हम नीचे आ जाते हैं। आप देख पा रहे हैं employ state insurance. Employ state insurance का क्या काम होता है, एम्प्लॉयज़ का जो उनका इंश्योर्ड होते हैं, अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम हो गई, कोई दिक्कत आ गई, तो उनकी जो दवा ववा का खर्चा होता है वो कंपनी के ESI फंड से प्राप्त होता है उन्हें। तो यहाँ पर कंपनी कोड हमने प्रोवाइड कर दिया है, जो ESI स्लिप में आपके होगा उसको आप कंपनी का जो ESI रजिस्ट्रेशन होता है उसमें सारे डिटेल्स मिलते हैं आपको, तो उसको आप यहाँ डाल देंगे। नीचे आप देखें standard working days per month. Per month देखा जाए तो एक मंथ में जो यूनिवर्सल वर्किंग डेज होता है वो 26 डेज होता है, तो हम यहाँ कुछ नहीं डाल रहे हैं। यहाँ अगर नेशनल पेंशन स्कीम की सुविधा है कंपनी में तो आप उसको भी यहाँ पर सेट करेंगे। यदि एम्प्लॉयज़ की सैलरी पर इनकम टैक्स वगैरह डिडक्ट करता है, टीडीएस वगैरह डिडक्ट करता है, तो आप यहाँ पर उसको डिटेल डाल सकते हैं। जो रजिस्ट्रेशन स्लिप में आपके होगा उसको आप डाल सकते हैं। नेक्स्ट नीचे हम आ जाते हैं, यहाँ डिडक्टर टाइप्स में सबसे इंपॉर्टेंट है ये। यहाँ दो ऑप्शन है, गवर्नमेंट एंड अदर, तो हम अदर करके रखते हैं बिकॉज टैली का यूज ज़्यादातर प्राइवेट फर्म में किया जाता है। तो यहाँ से एंटर करते हुए सारी डिटेल्स को आपको भर लेना है। फील्ड दी हुई है तो आसानी से आप इसको भर पाएंगे। इसको हम सेलेक्ट एक्सेप्ट करके हम बाहर आ जाते हैं। सेटिंग मेरी कंप्लीट हो गई है। तो आप देखें गेटवे ऑफ टैली के मेन मेनू में मास्टर्स में पेरोल इन्फो आ चुका है और ये मेरी जो कंपनी है इसमें कंपनी में अभी कुछ पहले से बना नहीं है, हमने केवल इसमें पूंजी की एंट्री की हुई है। आप देखें डिस्प्ले में हमारे पास कोई लेजर्स नहीं है और पेरोल इन्फो में भी आप देख पा रहे हैं, पेरोल इन्फो में अभी आप जा करके देखें तो अभी कुछ हमने यहाँ बनाया नहीं है। ये एक ब्लैंक कंपनी है बिकॉज हम एग्जांपल के लिए आपको इसको समझाने के लिए कंपनी मैंने बनाई हुई है। तो चलिए हम देखते हैं पेरोल इन्फो। और आप देख पा रहे हैं gateway of Tally payroll info के अंतर्गत हम आ चुके हैं, जिसमें एम्प्लॉय कैटेगरी शो कर रहा है। कैटेगरी पहले से बना हुआ होता है बिकॉज एक प्राइमरी कॉस्ट कैटेगरी पहले से बना रहता है। और कैटेगरी का मतलब होता है जैसे एक ही डिपार्टमेंट में कई सारे, जैसे मैनेजर है, मैनेजर में कई टाइप के मैनेजर्स हैं हमारे पास, असिस्टेंट मैनेजर है, एचआर मैनेजर है, टेक्निकल मैनेजर है, तो हमें कैटेगरी बनाने की जरूरत होती है, अन्यथा हम प्राइमरी कॉस्ट कैटेगरी में ही सबको रख लेते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं एम्प्लॉय ग्रुप देख लेते हैं। एम्प्लॉय ग्रुप का सेंस ये है कि जैसे कोई कंपनी है तो कंपनी में एम्प्लॉय ग्रुप बनाना जरूरी होता है बिकॉज कंपनी में अलग अलग डिजिग्नेशन होते हैं, जैसे मैनेजर है, आपका अकाउंटेंट है, सेल्स है या फिर क्लर्क है, इन सब टाइप के अलग अलग डेजिग्नेशन होते हैं, अलग अलग पद होते हैं, तो उसके लिए हम ग्रुप क्रिएट कर लेते हैं। तो चलते हैं यहाँ तो ग्रुप बना लेते हैं। यहाँ पर हम प्राइमरी कॉस्ट कैटेगरी चुनते हैं और यहाँ हमने बना लिया मैनेजर। एंटर करते हैं, प्राइमरी में ही डालते हैं। Salary details, define salary details option आ रहा है, तो अभी हम नहीं बनाते हैं, जब हम सारे पे हेड वगैरह क्रिएट कर लेते हैं तब हम इसको बनाते हैं। हम एक ग्रुप और बना ले रहे हैं, सेल्स का बना रहे हैं। सेल्स का ग्रुप हमने बना लिया और यहाँ पर हमने एक्सेप्ट कर लिया। अब हम चलते हैं बैक करके, यहाँ से हम एम्प्लॉयज़ बना लेते हैं। एम्प्लॉयज़ हम बना लेते हैं, जैसे मान लीजिए एक राजीव है, राजीव एंटर करते हैं। राजीव का अंडर हम मैनेजर बना लेते हैं और इनका ज्वाइनिंग डेट हम एक अप्रैल ही मान लेते हैं एज एग्जांपल। एंटर करते हैं। यहाँ पर इनका जनरल इन्फॉर्मेशन हम डालते हैं, एम्प्लॉय का नंबर डाल देते हैं, इनका जो डिजिग्नेशन है वो हम डाल देते हैं, मैनेजर हैं और इनका जो फंक्शन है एडमिनिस्ट्रेटर वर्क है, एडमिनिस्ट्रेशन है। तो इस तरह से हम डिटेल्स को डाल लेते हैं। ये सारी डिटेल्स मैंने पिछली वीडियोस में बताई हुई हैं, तो इसको फील्ड के अकॉर्डिंग जो भी है एम्प्लॉयज़ का जो डिटेल आप उसको कम्प्लीटली भर लेंगे। अगर पासपोर्ट वीज़ा डिटेल अगर अदर कंट्री में जॉब कर रहे हैं तो यहाँ पर उनका डिटेल्स वगैरह हम लेते हैं। कोई कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर एम्प्लॉय है तो यहाँ पर हम उसका कॉन्ट्रैक्ट डिटेल डाल देते हैं। इस तरह से हम दूसरा एम्प्लॉय बना लेते हैं, मोहित कुमार। मोहित कुमार को हम यहाँ से सेल्स में डाल देते हैं, सेल्स में डाल दिया। यहाँ सारी डिटेल्स हम उसी के अकॉर्डिंग भरते चले जाएंगे, जैसा डिटेल होगा तो हम इसको इग्नोर करते चले जाते हैं। आप इसको भर लीजिएगा because video बहुत लंबी हो जाएगी और इससे पहले मैं वीडियोस बना चुका हूँ और डिटेल्स इन्फॉर्मेशन है, बस एम्प्लॉय इन्फॉर्मेशन डालना है, तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। हम नेक्स्ट बना लेते हैं। राजेश हमने बना लिया, राजेश का भी अंडर मैंने सेल्स में ही डाल दिया, एंटर किया। तो इस तरह से सारी डिटेल्स को हम सबमिट करते हुए जाएंगे। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है डिफाइन सैलरी डिटेल, तो सैलरी डिटेल अभी हम नहीं डाल रहे हैं because अभी हमें पे हेड वगैरह सारी चीज़ें क्रिएट करनी है, यूनिट वर्क यूनिट क्रिएट करना है, सारी चीज़ें क्रिएट करने के बाद ही हम इसको बनाएंगे। हम कंट्रोल ए करके इसको सेव कर लेते हैं। हम बैक करके आ जाते हैं। कुछ एम्प्लॉयज़ नेम हमने बना लिए। हम चलते हैं यूनिट वर्क्स क्रिएट कर लेते हैं। यूनिट्स क्या है, जिसे वर्क कर रहा है तो एच आर एस हम कर लेते हैं आवर्स के लिए, आवर्स हो जाएंगे और हम मिनट्स बना लेंगे। एम एन एस कर लिया हमने मिनट्स के लिए, मिनट्स बना लिया। हम एक कंपाउंड यूनिट क्रिएट कर लेंगे। मान लीजिए अगर ओवर टाइम वगैरह है, डेढ़ घंटे तक ओवर टाइम है तो आधे घंटे का विवरण हमें देना होगा, तो हम एक कंपाउंड यूनिट बना ले रहे हैं। वन आवर में सिक्सटी मिनट्स होते हैं, तो हमने यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया। इस तरह से हम बैक आ जाते हैं। आपने देखा वर्क यूनिट भी हमने क्रिएट कर लिया है। अटेंडेंस एंड प्रोडक्शन में हम चले जाएंगे। यहाँ से अटेंडेंस टाइप हम बना लेते हैं, जैसे हम प्रेजेंट बना लें, प्रेजेंट है, कितने दिन की प्रेजेंटी है यहाँ पर हम डालेंगे। और जो इसका हेड टाइप होगा, अटेंडेंस टाइप जो होगा, अटेंडेंस लीव विद पे, यहाँ हम एब्सेंट बना लेते हैं, एब्सेंट। वैसे सी एल पी एल बहुत सारी चीज़ें बनाई जा सकती हैं, जो जो कंपनी में जिस जैसा रूल रेगुलेशन हो उसके हिसाब से हम बना लेते हैं। तो हम एज एग्जांपल आपको प्रेजेंट और एब्सेंट बता दे रहे हैं। यहाँ पर चलते हैं, जो एब्सेंटी हो जाती है वो लीव विदाउट पे में मैं डाल दे रहा हूँ, एब्सेंट को लीव विदाउट पे डाल दिया मैंने। हम एक ओवर टाइम बना ले रहे हैं, ओवर टाइम पर हम क्रिएट कर रहे हैं यहाँ से, ओवर टाइम भी प्राइमरी में जाएगा और इसका जो अटेंडेंस टाइप होगा वो होगा प्रोडक्शन, जितना प्रोडक्शन करेंगे उतना। और यहाँ हम H R S of sixty minutes डालेंगे जो हमने अभी कंपाउंड यूनिट क्रिएट की हुई है। तो इस तरह से हम अटेंडेंस एंड प्रोडक्शंस बना लेंगे। अब हम चलते हैं पे हेड क्रिएट करते हैं। पे हेड बहुत ही इंपॉर्टेंट है बिकॉज कंपनी जितने प्रकार के अलाउंस वगैरह देती है, जितने हेड्स यूज़ किए जाते हैं सैलरी में किसी एम्प्लॉय के, वो सारे हेड हम यहाँ पर क्रिएट करते हैं। यही सबसे इम्पॉर्टेंट है। ये आप देखिए payroll में उसके मास्टर क्रिएट करने में ही टाइम लगते हैं और उसके बाद आपका सारा काम बहुत आसान हो जाता है। सैलरी उन्हीं पर ऑटोमेटिकली सारा कुछ डिडक्ट हो जाता है और बहुत ही एक्यूरेट ढंग से होता है। तो हम चलते हैं, सबसे पहले होता है एक बेसिक, एक ग्रेड पे होता है, तो उसे हम बेसिक पे में बना लेते हैं। बेसिक पे, बेसिक पे हमने पे हेड डाल दिया। यहाँ पर आप नीचे आएंगे, आप देख पाएंगे पे हेड इंफॉर्मेशन में, तो जो बेसिक सैलरी होती है जितना वो अर्न करता है एम्प्लॉय की अर्निंग के ऊपर, मतलब जितने दिन वो अटेंड होगा उस हिसाब से उसका बेसिक पे बनता है। तो अर्निंग फॉर एम्प्लॉय, आप पे हेड टाइप में अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज कर देंगे। हम यहाँ इनकम टाइप को फिक्स भी कर सकते हैं और वेरिएबल भी कर सकते हैं, लेकिन जो बेसिक पे होता है वो फिक्स्ड होता है, तो यहाँ पर फिक्स कर देंगे। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, कोई भी देखिए एक खर्चा है और मंथली खर्चे जो होते हैं उन्हें इनडायरेक्ट अप्रत्यक्ष खर्चे में डालते हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में डालते हैं। तो हम यहाँ इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस का चुनाव करेंगे। इफेक्ट पूरी सैलरी पर ही इफेक्ट होगा, इसी पर डिपेंड करती है आगे की सैलरी, तो यहाँ पर हम यस करेंगे। इसका जो नेम डिस्प्लेड होगा वो आपका बेसिक पे हमने कर दिया और सब हमको नो करते हुए एंटर। अगर हमने फॉर ESI एलिजिबल करना है तो यहाँ पर हम यस कर लेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे कैलकुलेशन टाइप में जाएंगे और यहाँ जो अटेंडेंस होगी उसी पर आपका ये बनेगा, तो अटेंडेंस करेंगे और यहाँ पर हम प्रेजेंट बना लेंगे। यहाँ पर आप विशेष ध्यान देंगे जो कैलकुलेशन पीरियड है यहाँ हम मंथ रखेंगे, डेज नहीं रखेंगे, नहीं तो जो आप सैलरी का जो फिक्स्ड अमाउंट देंगे दस हज़ार पाँच हज़ार जो भी बेसिक पे बनेगा वो डे वाइज बनने लगेगा। तो यहाँ पर मंथ्स होना चाहिए और मंथ्स कौन सा होगा, as a calendar period, calendar period के अकॉर्डिंग होगा। राउंडिंग ऑप्शन आप जानते हैं कि जो दशमलव के बाद अगर हम राउंड फिगर में अमाउंट को शो करना चाहते हैं तो राउंडिंग फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, बस उसको अभी हम नहीं कर रहे हैं। इसके बारे में अगर जानना हो तो हमारी पिछली वीडियोस आप जरूर देख लें। एक्सेप्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट पे हेड बना लेते हैं हम डीए, जिसे हम बोलते हैं dearness allowance. Dearness allowance, dearness allowance को बोलते हैं महंगाई भत्ता। जो महंगाई भत्ता लगता है, महंगाई भत्ता यही बढ़ता रहता है जिससे सैलरी इंप्रूव हो जाती है। बेसिक पे पर अगर देखा जाए तो डिपेंड नहीं है, जो डीए होता है उसके अकॉर्डिंग ही आपकी सैलरी इंप्रूव कर जाती है। आप देख पा रहे हैं पे हेड इन्फॉर्मेशन में, तो पे हेड टाइप जो होगा आपका अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज़ होगा, चूंकि जो अर्न करता है एम्प्लॉय उसी पर उसका डीए डिडक्ट करता है, उसके बेसिक पे के आधार पर होता है। तो यहाँ हम कर देते हैं वेरिएबल हम करें चाहे फिक्स्ड करें। फिक्स करने से क्या होगा, एक फिक्स्ड वैल्यू होगी और वेरिएबल कर देंगे तो चेंज भी कर सकते हैं। जब हमें कंप्यूट वैल्यू करना होता है तो हम वेरिएबल करते हैं, नहीं तो हम यहाँ फिक्स्ड कर देते हैं। हमने यहाँ पर फिक्स्ड कर दिया क्योंकि अगर आपको वेरिएबल चेंज समझना है तो हमारी पिछली वीडियो में मैंने वेरिएबल भी करके दिखाया हुआ है, तो हम यहाँ फिक्स्ड करके दिखा देते हैं जिससे वीडियो बहुत लंबी ना हो। एंटर करते हैं हम आते हैं, यहाँ पर इसको यस करते हैं, यहाँ पर ऑन अटेंडेंस हम करते हैं, एंटर करते हैं हम आते हैं, प्रेजेंट करेंगे और यहाँ पर हम कैलकुलेशन पीरियड में मंथ्स डालेंगे और ये एज पर कैलेंडर पीरियड करके हम यहाँ एंटर करते हुए एक्सेप्ट कर लेंगे। इसी तरीके से हम एच आर ए क्रिएट कर लेते हैं। H R A, H R A क्या है? एच आर ए बोलते हैं हाउस रेंट अलाउंस। हम लिखना चाहें तो पूरा डिटेल लिख सकते हैं। एंटर करके हम आ जाते हैं। ये भी अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज़ में ही करते हैं। इसमें भी हम फिक्स्ड करना चाहें फिक्स्ड करें, अगर वेरिएबल करना चाहते हैं तो हम वेरिएबल कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ हम वेरिएबल करके एक तो दिखा देते हैं आपको, जिसे यहाँ पर हम इनडायरेक्ट एक्सपेंस कर देते हैं। एंटर करते हुए हम आते हैं, यहाँ एस करते हैं और यहाँ पर हम ऑन कंप्यूटेड वैल्यू कर देंगे, नॉट एप्लीकेबल करेंगे। यहाँ पर ऑन करेंट अर्निंग टोटल कर सकते हैं, यहाँ पर ऑन करेंट अर्निंग टोटल हमने कर दिया। यहाँ हम जाते हैं, अगर हम यहाँ सेट करते हैं पंद्रह हज़ार से कम सैलरी है तो इस पर परसेंटेज हम दे देते हैं फोर्टी परसेंट मान लीजिए एच आर ए प्राप्त होता है सैलरी के अकॉर्डिंग। यहाँ पर कोई वैल्यू हम एक मैक्सिमम वैल्यू प्रोवाइड करना चाहते हैं तो छः हज़ार एक मैक्सिमम वैल्यू है इसकी, जो छः हज़ार से ज़्यादा एच आर ए मान लीजिए कंपनी नहीं प्रोवाइड करती है, तो यहाँ पर एंटर करेंगे, चाहे जितनी सैलरी हो वो छः हज़ार से ज़्यादा एच आर ए प्रोवाइड नहीं करेगी। तो यहाँ मैंने वैल्यू भी दे दिया, एंटर किया और एक्सेप्ट कर लिया। अब नेक्स्ट हम बना लेते हैं कन्वेंस। कन्वेंस कन्वेंस करेंगे, जिसे टी ए भी हम कह सकते हैं, ट्रैवलिंग अलाउंस भी कहा जा सकता है। यहाँ भी हम अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज़ करेंगे, इसे हम फिक्स्ड कर दे रहे हैं, ये भी आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाएगा। यस करेंगे, कन्वेंस करके यहाँ यस करके एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ पर हम जाएंगे, यहाँ पर हम फ्लैट रेट डाल देते हैं, ये मंथ्स के अकॉर्डिंग वो डे वाइज नहीं है, मंथ है आपका। एंटर करते हैं और एक्सेप्ट कर लेते हैं। फिर हम चलते हैं ओवर टाइम बना लेते हैं, हम ओवर टाइम पे हेड बना लेते हैं, ये भी हो जाएगा आपका अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज़। ये आपका फिक्स्ड नहीं होगा, ये वेरिएबल में रखेंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस करेंगे, एंटर करते हुए नीचे आ जाएंगे, यहाँ इसको यस करेंगे और यहाँ पर हम करेंगे ऑन प्रोडक्शन, जो प्रोडक्शन होगा उसी के अकॉर्डिंग ये आपका बनेगा। एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब हम चलते हैं EPF बना लेते हैं, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड। हम एम्प्लॉय पीएफ बना लेते हैं। एम्प्लॉय पीएफ जो है इस समय आपका ट्वेल्व परसेंट है। एम्प्लॉय पीएफ होता है जो ट्वेल्व परसेंट जिससे डिडक्ट करता है, ट्वेल्व परसेंट डिडक्ट करता है एम्प्लॉय पीएफ, तो यहाँ ट्वेल्व परसेंट हमने बना लिया। एंटर करते हैं। अब आप देखेंगे जो पेहेड इन्फॉर्मेशन में पेहेड टाइप है, यहाँ अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज़ हम नहीं करेंगे, यहाँ पर पेहेड टाइप हम चुनेंगे एम्प्लॉयज़ स्टेटरी डिडक्शंस, यहाँ एंटर करेंगे। आप देख पा रहे हैं स्टेटरी पे टाइप, टाइप जो शो कर रहा है, इसमें हम चुनेंगे पीएफ अकाउंट नंबर वन। इसका विशेष आप ध्यान देंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एंटर करेंगे और यहाँ पर चले जाएंगे, करंट लाइबिलिटीज चुनेंगे, बिकॉज ये ड्यूटीज टैक्सेस में नहीं, लाइबिलिटी होता है, तो यहाँ करंट लाइबिलिटीज करेंगे। ये इफेक्ट करता है सैलरीज पर, तो यहाँ यस करेंगे, एंटर करते आते हैं और यहाँ पर एंटर करके एक्सेप्ट करते हैं। यहाँ हम करेंगे ऑन स्पेसिफाइड फॉर्मूला। आपको मालूम हो कि जो पीएफ होता है वो बेसिक पे पर और आपका डेयरनेस अलाउंस पर ही डिडक्ट करता है। पीएफ जो होता है वो बेसिक पे और डेयरनेस अलाउंस पर ही डिडक्ट करता है। तो यहाँ पर हम आ जाएंगे, यहाँ हमने डाल दिया 15,000, जो मैंने एक लिमिट बनाया हुआ है 15,000 कर दिया, परसेंटेज देंगे और यहाँ पर हम 12% अप्लाई करेंगे। जो एक लिमिट होता है पीएफ का 15,000 तक ही पीएफ प्रोवाइड किया जाता है। यहाँ पर हमने अप टू अमाउंट नहीं प्रोवाइड किया है, हमने इसमें वैल्यू डाल दिया है कि 15,000 से ऊपर जितना भी सैलरी होगा तो उस पर उसका 12%, मतलब 15,000 का 12% जो होता है वो डिडक्ट करेगा। और 15,000 का 12% कितना होगा, 15,000 का 12% होगा आपका 1800। ये हमने यहाँ पर लिख दिया, यहाँ एंटर करते हैं और इसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो ये बहुत ही ज़रूरी है कंप्यूट, यही हम सारी सेटिंग करते हैं, यही हमको पे हेड बनाने में टाइम लगता है और सारा कैलकुलेशन ऑटोमेटिक करता है टैली में। यहाँ एंटर करते हैं और एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब हम चलते हैं एम्प्लॉय ESI बना लेते हैं। ESI आप जानते हैं कि ESI बोलते हैं एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस, और इस समय जो आपका एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस है वो 0.75 है। पहले इसका जो था 1.75 था, लेकिन इस समय 0.75 है। ये हम यहाँ लिख लेते हैं, इसके बाद एंटर करते हैं। पे हेड टाइप में आते हैं आपका, चूंकि ये एम्प्लॉयज ESI है तो यहाँ एम्प्लॉय स्टेटरी डिडक्शन हो जाएगा। और आप देखें स्टेटरी पे हेड टाइप में देख पा रहे हैं एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस जो है, हम इसको स्टार्टिंग में ही है, इसको यहाँ पे चुन लेंगे और ये भी एक करंट लाइबिलिटी में आता है, इसको यहाँ से एंटर करेंगे, एक्सेप्ट करते हुए नीचे आएंगे। ये भी आपका स्पेसिफाइड फार्मूला पर रहेगा। और आपको मालूम हो कि जो ESI deduct करता है वो आपका ग्रॉस सैलरी पर डिडक्ट करता है, तो यहाँ पर हम पे हेड्स चुनेंगे, बेसिक पे हो गया। यहाँ पर हम आपके जितने भी बनाए आपने सबको हम चुन लेंगे, कन्वेंस हो जाएगा। यहाँ पर आपका डीए हो जाएगा, यहाँ पर फिर आपका एचआरए हो जाएगा, यहाँ पर फिर हम दे देते हैं ओवर टाइम। ये सारी चीज़ें हमने यहाँ से प्रोवाइड किया। एंड ऑफ लिस्ट करेंगे, यहाँ जाएंगे, आपको यहाँ पर कुछ भी अमाउंट नहीं देना है, केवल आपको इसको यहाँ पर परसेंटेज आपको प्रोवाइड कर देना है, तो ये ऑटोमेटिक ये डिडक्ट कर लेता है। यहाँ एंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। आप देखें कोई भी यहाँ अमाउंट पर ऑप्शंस पर ये आपका कर्सर गया ही नहीं, बिकॉज यहाँ पर हमको कुछ देने की नहीं, चूंकि ये यूनिक है, 0.75 एक यूनिक रेट है जो हर, हर अमाउंट पर डिडक्ट करता है, चाहे जितनी भी सैलरी हो। एंटर करते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं। मान लीजिए अगर हम एडवांस सैलरी किसी एम्प्लॉय को पहले दे चुके हैं और उसे हमें डिडक्ट कराना है, तो हम सैलरी एडवांस का भी एक यहाँ से लेज़र क्रिएट कर लेते हैं, चाहे हम इसे लेजर से जाके क्रिएट करें, चाहे यहाँ से करें। यहाँ हम लिख लेते हैं सैलरी एडवांस, सैलरी एडवांस का एक हम बना लेंगे। यहाँ पर हम करेंगे लोन एंड एडवांस कैटेगरी चुनेंगे हम यहाँ पर, और आप देखें लोन एंड एडवांस एसेट्स में चला जाएगा और यहाँ पर यस करेंगे, सैलरी एडवांस करेंगे और यहाँ पर हम डाल देंगे फ्लैट रेट और ये मंथ्स कर देंगे हम। एंटर करते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं। आप ध्यान दें जो अभी मैंने पीएफ का बनाया, एम्प्लॉय पीएफ का, एम्प्लॉय पीएफ 12% था, सेम जितना एम्प्लॉय के अकाउंट पर पीएफ डिडक्ट करता है उतना ही एम्प्लॉयर भी एम्प्लॉय के अकाउंट में जोड़ देता है, देता है उसको, लेकिन वो उसको बोलते हैं एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन। कहने का मतलब एम्प्लॉय उस 12% को दो भाग में डिडक्ट करता है। कहने का मतलब EPF एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन होता है 3.67% तथा EPS एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन होता है 8.33, जो दोनों जोड़ दिया जाए तो 12% बन जाता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि जो 3.67% EPF है वो पीएफ अकाउंट में ऐड हो जाता है एम्प्लॉय के, तथा जो EPS है वो पेंशन स्कीम में चला जाता है 8.33%। तो हम बना लेते हैं employer EPF contribution. Employer P EPF contribution कितना होता है? 3.67%। ये एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन है जो कंट्रीब्यूट होता है एम्प्लॉय के पीएफ खाते में 3.7 अपनी तरफ से ऐड करके जोड़ के दे, उसमें जमा करता है। एम्प्लॉयर की तरफ से ये कंट्रीब्यूट होता है 3.67। एंटर करते हैं। अब आप यहाँ विशेष ध्यान देंगे, पे हेड टाइप में जाएंगे, यहाँ ऑप्शन है एम्प्लॉयर्स स्टेटरी कंट्रीब्यूशन, ये यहाँ पर पे हेड टाइप हम चुनेंगे और यहाँ आप देखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट है पीएफ अकाउंट नंबर 1, ये आपको यहाँ पर चुनना है। और नीचे आएंगे, यहाँ पर ये भी आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस ही होगा। ये सैलरी पर इसका कोई इफेक्ट नहीं होता है क्योंकि ये एम्प्लॉयर खुद जमा करता है एम्प्लॉय के EPF अकाउंट में। तो यहाँ से हम इसको नो रखेंगे, एंटर करते हुए आएंगे और सेम वही चीज़ on specified formula, basic pay and dearness allowance, इसको हम यहाँ से चुन लेंगे, एंटर करते आएंगे और हम यहाँ पर 15,000 या जो भी सैलरी है, मैंने 15,000 एक कैटेगरी लिया हुआ है तो हमने 15,000 दिया, परसेंट दिया और यहाँ हम डालेंगे 3 पॉइंट परसेंटेज बनेगा। 15,000 से ऊपर है तो उसकी जो वैल्यू होगी पाँच सौ पचास रुपये पचास पैसे ये इसका होगा। तो यहाँ पर हम इसको एंटर करके इसकी वैल्यू डाल देंगे और इसको हम यहाँ से एक्सेप्ट कर लेंगे। अब हम इसी तरीके से हम एम्प्लॉयर EPS बना लेंगे। EPS जो होता है, अभी मैंने आपको बताया कि जितना एम्प्लॉय का जो पीएफ होता है 12%, वही 12% एम्प्लॉयर भी देता है उसको, लेकिन वो दो भाग में करके देता है। कहने का मतलब EPF जो होता है 3.67% एम्प्लॉय के खाते में चला जाता है तथा 8.33% ये EPS अकाउंट में चला जाता है। तो ये हमने लिख दिया 8.33, जो एम्प्लॉयर EPS कंट्रीब्यूशन कितना होता है 8.33%। एंटर करके आएंगे, यहाँ पर हम एम्प्लॉयर स्टेटरी कंट्रीब्यूशन लिखेंगे। यहाँ हम चुनेंगे आपका EPS अकाउंट नंबर 10, इसे आप जरूर देखेंगे, ये है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आप इसको नहीं दोगे तो वहां पर आपका EPS डिटेक्ट नहीं करेगा। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में डाल देंगे। यहाँ पर हम नेट इफेक्ट सैलरी को नो रखते हैं बिकॉज ये एम्प्लॉयर दे रहा है, तो यहाँ पर हम वही चुनेंगे ऑन स्पेसिफाइड फार्मूला बेसिक पे और डियरनेस अलाउंस, एंटर करके एक्सेप्ट करेंगे। यहाँ हम वही 15,000 प्रोवाइड कर देंगे। यहाँ इसका परसेंटेज वैल्यू हम यहाँ देंगे 8.33% और वैल्यू हम डाल देते हैं 15,000 का, जो 8.33% बनेगा बारह सौ उनचास रुपये समथिंग साठ पैसे, ये हमने यहाँ डाल दिया बारह सौ उनचास साठ पैसे, एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये हो गया आपका एम्प्लॉय पीएफ EPS कंट्रीब्यूशन। अब हम नेक्स्ट बना लेते हैं एम्प्लॉयर ESI कंट्रीब्यूशन, ये होता है 3.25। ये आपका एम्प्लॉयर ESI कंट्रीब्यूशन कितना होता है 3.25 होता है। तो यहाँ पर हम एंटर करते आते हैं और यहाँ पर आपका वही ESI आपका स्टेटरी कंट्रीब्यूशन हम चुनेंगे, यहाँ एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस चुनेंगे, यहाँ पर हम इनडायरेक्ट एक्सपेंस चुनेंगे, इसे हम नो रखेंगे और यहाँ पर हम एंटर करते हुए आएंगे और यहाँ पर वही ऑन स्पेसिफाइड फार्मूला चुनेंगे। आप जानते हैं जो ESI डिडक्ट करता है वो ग्रॉस सैलरी पर डिडक्ट करता है, एम्प्लॉय के ग्रॉस सैलरी पर डिडक्ट करता है, तो यहाँ से हम उसको देते चले जाएंगे। सारे पे हेड यहाँ हम चुनेंगे इस तरह से और हम यहाँ से एंड ऑफ लिस्ट करके एक्सेप्ट करेंगे। यहाँ पर देखें डायरेक्ट यहाँ जैसे ESI में आपका यहाँ अमाउंट के लिए नहीं मांगा था, वैसे यहाँ पर भी आप ESI कंट्रीब्यूशन जब करेंगे तो यहाँ पर भी अमाउंट, अमाउंट को नहीं मांगेगा, यहाँ भी अमाउंट नहीं मांगेगा और इस तरह से एंटर करके हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब हम एक पे हेड बनाएंगे आपका, जो आपका पीएफ एडमिन चार्जेस करता है। पीएफ एडमिन चार्ज होता है जो पीएफ फाइल्स पर का चार्ज करता है, जिसे हम बोलते हैं PF admin charges. PF admin charge कितना होता है इस समय? पीएफ एडमिन चार्ज जो है वो Zero point five zero, it means पचास पैसे आप कह सकते हैं, जीरो पॉइंट फाइव जीरो ये एडमिन चार्जेस का है। यहाँ हम एंटर करते हैं और ये क्या होता है, ये एम्प्लॉयर का एक अदर चार्ज है, एम्प्लॉयर के द्वारा ये अदर चार्ज पे किया जाता है जो पीएफ एडमिन चार्जेस कहा जाता है। यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर हम एडमिन चार्जेस अकाउंट नंबर टू चुनेंगे। ईडीएलआई एडमिन चार्जेस और ईडीएलआई कंट्रीब्यूशंस ये भी होते हैं, लेकिन ये जो बड़ी कंपनियां होती हैं, मल्टीनेशनल कंपनियां होती हैं, उनके लिए होता है। ज़्यादातर कंडीशंस में आपका पीएफ एडमिन चार्जेस ही होता है, तो इसको यहाँ पर हम एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ आप देखेंगे करंट लाइबिलिटीज हम करेंगे, एंटर करके हम नीचे आएंगे, यहाँ पर हम आएंगे डायरेक्टली आप देखेंगे यहाँ पर हम डाल देंगे जीरो पॉइंट फाइव जीरो परसेंट और इसको हम इस तरह से एक्सेप्ट कर लेंगे। अब हमको कुछ और पे हेड्स क्रिएट करने हैं, जैसे आपका सैलरी पेबल, सैलरी पेबल बना लिया हमने। पे हेड टाइप में हम यहाँ कर देंगे नॉट एप्लीकेबल, और सैलरी पे करना एक लाइबिलिटी होती है तो यहाँ करंट लाइबिलिटीज हम चुन लेंगे। अब हम नेक्स्ट बना लेंगे ESI payable. ESI payable का हम एक लेजर बना लेंगे यहाँ से, यहाँ जाएंगे नॉट एप्लीकेबल हम करेंगे और यहाँ पर करंट लाइबिलिटीज कर लेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। यहीं पर हम बना लेंगे आपका EPF, EPF payable, PF payable बनाए या EPF पेबल बनाए, एंटर करते हैं। यहाँ पर हम नॉन नॉट एप्लीकेबल हम कर लेंगे यहाँ से, यहाँ पर करंट लाइबिलिटीज दे करके एक्सेप्ट कर लेंगे। अब हम क्या करते हैं, हम चलते हैं यहाँ से बैक करके आ जाते हैं। हम चलते हैं, एक लेज़र भी हमें क्रिएट करना पड़ेगा, तो हम अकाउंट्स इन्फो में आएंगे और यहाँ से एक लेज़र हम क्रिएट करेंगे PF admin expenses. PF admin expenses हम यहाँ से चुनेंगे और ये भी आपका होगा क्या, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाएगा। एंटर करेंगे और एंटर करते हुए हम इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। यहाँ से हम बैक करते हुए आएंगे, हम चलते हैं Payroll इन्फो में और आप देख रहे हैं हम यहाँ पे हेड हमने लगभग सारे पे हेड हमने कर क्रिएट कर लिए, जो कंपनी में एक कुछ इंपॉर्टेंट्स थे सारे पे हेड्स क्रिएट कर लिए। वैसे भी बहुत सारे पे हेड्स आप बना सकते हैं, ग्रेचुटी बना सकते हैं, रिम्बर्समेंट करके बना सकते हैं, जो भी बोनस वगैरह मिलता है वो सब बना सकते हैं। तो कई सारे ऐसे पे हेड्स हैं, मेडिकल अलाउंसेस हैं, बहुत टाइप के अलाउंसेस भी होते हैं, उन सबको भी आप बनाएंगे। इसी तरीके से आप सारे पे हेड क्रिएट कर सकते हैं। तो हम चलते हैं, बैक करके आते हैं और अब हमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ बनाना है सैलरी डिटेल। जैसा कि अभी आपने देखा था जब हम एम्प्लॉयज़ बना रहे थे तो हमने यहाँ से सैलरी डिटेल हमने यहाँ पर नहीं डिफाइन किया था, सैलरी डिटेल को हमने डिफाइन नहीं किया था, डिटेल्स को नहीं डाला था। तो चाहे हम यहाँ से सैलरी डिटेल डाल दें या फिर हम डायरेक्टली यहाँ से बैक करके जाएं और सैलरी डिटेल्स में हम जा करके डायरेक्ट हम यहाँ से सैलरी डिफाइन करें।
एक ही मतलब है। आप देखिए यहाँ ग्रुप भी शो कर रहा है और आपके एम्प्लॉयज भी शो कर रहे हैं। अगर एक ग्रुप में एक सारे एम्प्लॉयज़ का एक एक सैलरी है तो हम ग्रुप में ही डालते हैं, अन्यथा हम एम्प्लॉयज़ के अकॉर्डिंग उनका सैलरी डिटेल मैनेज करें। सबसे बेस्ट वही है कि आप एम्प्लॉयज़ के अकॉर्डिंग ही सैलरी डिटेल मैनेज करें, क्योंकि हर एक एम्प्लॉयज़ का सैलरी कम ज़्यादा होता है। जैसे अगर वैसे सेम है तो सीनियरिटी जूनियरिटी के हिसाब से भी वो सैलरी कम ज़्यादा होती है। तो हम चाहे यहाँ से मैनेज कर लें सैलरी को और चाहे हम डिफाइन से करके, पिछली वीडियोज़ में मैंने यहाँ से ही मैनेज करके दिखाया था। हमने एक अभी आपको पे हेड उसमें बनाया हुआ है कि हम सैलरी जो है वो एडवांस में पे कर रहे हैं। तो सैलरी एडवांस का है, जैसे हम एक एंट्री कर लेते हैं एडवांस सैलरी का, हम अकाउंटिंग voucher में आ जाते हैं और यहाँ से हम पेमेंट में आ जाते हैं। पेमेंट को हम यहाँ से सिंगल मोड में कर लेते हैं। आप जानते हैं कोई भी voucher सिंगल मोड में करना होता है तो हम उसको यहाँ पर यहाँ पर आपका use single entry mode payment receipt contra voucher को यस कर लेते हैं और हम यहाँ पर दे देंगे कैश, कैश यहाँ प्रोवाइड करेंगे। नीचे हम आएंगे तो यहाँ हम सैलरी एडवांस को चुनेंगे, यहाँ पर हम चुनेंगे सैलरी एडवांस और सैलरी एडवांस मान लीजिए हमने 6000 या 7000 हमने सैलरी एडवांस दे दी है, 7000 रुपये हमने सैलरी एडवांस दिया। यहाँ पर हम आएंगे प्राइमरी कॉस्ट कैटेगरी चुनेंगे और जिसे हमें एडवांस सैलरी दी हुई है उसका हम यहाँ पर नेम चुनेंगे। आप यहाँ स्पेस बार प्रेस करेंगे तो हम यहाँ से जिसके पास एडवांस सैलरी है उसको हम यहाँ पर चुनेंगे, फिर वो सैलरी उसके सेल वो एडवांस सैलरी उनकी सैलरी से बार बार डिडक्ट हो जाएगा। तो मान लीजिए हम मोहित को ही एडवांस में सैलरी दे दिए हैं, 7000 मोहित को एडवांस सैलरी मिल चुकी है, तो यहाँ पर हम एडवांस 7 करके एंटर करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। इस तरह से हमने एडवांस सैलरी का पेमेंट कर दिया। अब हम चलते हैं बैक, यहाँ से बैक करते हैं। अब हम जो अभी आपको बता रहे थे कि सैलरी डिटेल डालना है, because वहाँ हमें वो पे हेड चुनना था, इसलिए हम इसको पहले ही कर लिए। तो हम सैलरी डिटेल्स में आए, उससे पहले कि हम यहाँ, उससे अच्छा है कि हम एम्प्लॉयज़ सैलरी से जा करके सबकी सैलरी अलग अलग करके डाल दें। तो हम मोहित में आ जाते हैं और यहाँ एंटर करते आते हैं, डिफाइन सैलरी डिटेल में आकर के यहाँ पर हम यस करते हैं और यहाँ पर जो डेट आपका इफेक्टिव डेट हो वो डेट हम यहाँ पर प्रोवाइड कर देते हैं। तो 1/4/2020 आपका इफेक्टिव डेट है। यहाँ पर हम बेसिक पे देते हैं। मान लीजिए मोहित का बेसिक पे जो है वो 7000 रुपये है, एंटर करेंगे। इनका जो डीए बन रहा है, चूँकि हमने वहाँ फिक्स्ड डाला हुआ है, इनका डीए हमने बना दिया 6000 रुपये इनका डीए है। मान लीजिए, देखिए एक एग्जाम्पल अमाउंट में डाल रहा हूँ, कंपनी में जो एम्प्लॉयज़ का बेसिक पे डीए होगा वो आपको डालना होगा। यहाँ पर हम चलते हैं एचआरए डाल देते हैं। एचआरए में देखिए मैंने कंप्यूटेड कराया हुआ है, इसलिए यहाँ पर आपसे रेट नहीं मांग रहा है, डायरेक्टली एज कंप्यूटेड लिख करके आ गया है। हम कन्वेंस में चलते हैं और कन्वेंस का हमने वहाँ पर फ्लैट रेट किया हुआ है। तो मान लीजिए एम्प्लॉयज़ को जो कन्वेंस मोहित को मिल रहा है, सेल्स वालों को जो मिल रहा है वो तीन हज़ार रुपये है। इसके बाद हम चलते हैं ओवर टाइम, यहाँ से चुन लेते हैं। ओवर टाइम पर आवर इनका मान लीजिए साठ रुपये पर आवर इनका ओवर टाइम बनता है। ये मैंने एक एग्जाम्पल डाल दिया। हम चलते हैं यहाँ पर, अब ESI हम चुन लेते हैं, EPF हम चुन लेते हैं। जितने भी पे हेड बनाया है आपने वो सारे को आप यहाँ से एक्सेप्ट करते चले जाएंगे। हम सैलरी एडवांस भी चुन लेंगे बिकॉज मोहित ने सैलरी एडवांस ले रखा है। और यहाँ पर आप देखें फ्लैट रेट होने के नाते यहाँ पूछा जा रहा है कि जो सैलरी इनकी डिडक्ट करेगी हर महीने, कितनी सैलरी उस एडवांस में इकट्ठे एक ही महीने में दे देंगे पूरी सैलरी या फिर धीरे धीरे करके देंगे। तो यहाँ पर हमने पंद्रह सौ रुपये डाल दिया कि हर महीने इनका पंद्रह सौ रुपये इनके अकाउंट से सैलरी डिडक्ट कर जाएगा। इस तरह से हमने इसको करके एक्सेप्ट कर लिया। सेम यही इसी तरीके से हम कंट्रोल लेकर के सेव कर लेंगे। इसी तरीके से हर एम्प्लॉय के अंदर उसका हम डिटेल सैलरी का डिफाइंड डिटेल हम डाल देंगे। यहाँ यस करेंगे, ये मैनेजर हैं, इनका भी वही इफेक्टिव डेट है 2020 एज एग्जांपल मैं डाल रहा हूँ। तो यहाँ पर आपका बेसिक पे, इनका बेसिक पे हम मान लेते हैं दस हज़ार है, एंटर करेंगे। और यहाँ पर डेयरनेस अलाउंस जो है ये इनको मिल रहा है पूरा दस हज़ार, इनका डेयरनेस भी है मान लेते हैं। और यहाँ पर हम देते हैं आपको H R A, H R A default ले लेगा चूँकि सैलरी के हिसाब से उसका जो परसेंटेज दिया गया उसके हिसाब से वो डिडक्ट कर जाएगा। कन्वेंस इनको मिलता है पाँच हज़ार रुपये और ओवर टाइम हम यहाँ डाल देते हैं डेढ़ सौ रुपये पर आवर जुड़ेगा इनका ओवर टाइम का मैंने डाल दिया। और यहाँ पर हम डालते हैं E S I, E P F, employer E P F, employer E P S, employer E S I contribution, salary advance इनके पास है नहीं तो हम इसमें यहाँ इनको नहीं डालते हैं, एंड ऑफ लिस्ट करके इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। एंटर करते हैं और यहाँ से कंट्रोल ए करके हम इसको सेव कर लेते हैं। इसी तरीके से राजेश को भी हम डाल देते हैं, राजेश भी सेल्स में ही है। यहाँ एंटर करते आते हैं, यहाँ पर हम वाई करते हैं और यहाँ पर राजेश का भी एक इफेक्टिव डेट जो है सबका हम मानते हैं कि एक चार सही है तो हमने यहाँ डाल दिया है। इनका बेसिक पे मान लीजिए थोड़ा सा सीनियर है ये, इनका बेसिक पे आठ हज़ार रुपये है मानते हैं हम। यहाँ इनका जो डीए है, डेयरनेस है, वो भी आठ हज़ार ही है इनका, एंटर किया हमने। यहाँ पर इनका जो एच आर ए बन रहा है वो परसेंटेज के हिसाब से डिडक्ट होगा बिकॉज हमने इसमें कंप्यूटेड वैल्यू कराया हुआ है। कन्वेंस इनको पैंतीस सौ मिलता है मान लेते हैं, यहाँ एंटर करते हैं। और इनका जो ओवर टाइम का प्रोसीजर है, इनको ओवर टाइम साठ रुपये ही मिलता है जितना मोहित को मिलता है। एंटर करते हुए नीचे आ जाते हैं, यहाँ से E S I, E P F, employer E P F, employer सारी चीज़ें हम यहाँ से एंटर करते जाएंगे। अगर एडवांस सैलरी इनको भी मिला हुआ है तो उनको भी डालेंगे, नहीं तो हम यहाँ से एंड ऑफ लिस्ट करके एक्सेप्ट कर लेंगे। तो इस तरह से जितने भी आपके एम्प्लॉयज़ होंगे सबका आपको यहाँ से इसी प्रकार से डाल लेना होता है। तो हम यहाँ से हमने सैलरी डिटेल भी डाल दिया है, सारी चीज़ें हमने बना ली हुई हैं। अब हम चलते हैं वाउचर्स करते हैं। तो हम यहाँ Payroll voucher पे आ जाते हैं। Payroll voucher में सबसे पहले हम अटेंडेंस मैनेज करते हैं, अटेंडेंस बनाते हैं। तो हम यहाँ से आपका सबसे पहले हम डेट को बदलते हैं। आप ध्यान देंगे एजुकेशनल मोड ये है, एजुकेशनल मोड में बीच के डेट्स नहीं लेता है कोई भी। एजुकेशनल मोड में टैली क्या करता है, या तो स्टार्टिंग का डेट लेगा या फिर लास्ट का, और लास्ट का वही लास्ट जिस मंथ में 31 का महीना होता है जो उसी में वो लास्ट डेट लेता है, मतलब एक दो लेगा या फिर डायरेक्टली 31 लेगा। तो यहाँ पर हम 31 तारीख डाल दे रहे हैं, 31/5/2000, बिकॉज अप्रैल में 31 होता नहीं है, तो हम यहाँ पर 31 मई का डेट हमने डाल दिया। क्योंकि हम अटेंडेंस बना रहे हैं और मंथ के लास्ट में ही हमें पता चलता है कि कितने दिन प्रेजेंट हुए, कितने एब्सेंट हुए हैं। तो हम यहाँ क्या करते हैं, सबसे पहले तो कंट्रोल के साथ F5 प्रेस करते हैं, अटेंडेंस वाउचर पर आते हैं, F2 सेट करते हैं, 31/5/2020 यहाँ चुनेंगे, एंटर करेंगे और यहाँ पर हम ऑटोफिल, आप देख पा रहे हैं अटेंडेंस ऑटोफिल का शॉर्टकट है अल्टे, यहाँ हम अल्टे करते हैं और यहाँ 31/5 आपका शो कर रहा है, एंटर करेंगे, प्राइमरी कॉस्ट आल करेंगे तो सारे लोगों का इकट्ठा हम मैनेज कर सकते हैं। हम सबसे पहले क्या करते हैं, प्रेजेंट बना लेते हैं। प्रेजेंट हम यहाँ अगर डाल देंगे तो ऑटो फिल हो जाएगा सब में, बट हम अपने हिसाब से बनाएंगे। तो यहाँ हम चलते हैं, मान लीजिए जो मोहित हैं वो 24 डेज प्रेजेंट हैं और जो राजीव हैं ये 23 डेज प्रेजेंट हैं और ये जो आपका राजेश है ये 25 डेज प्रेजेंट है। एक्सेप्ट कर लेंगे हम। अब हम चलते हैं एब्सेंट बनाते हैं, यहाँ से ऑटो फिल कराते हैं, एब्सेंट करेंगे हम, यहाँ एंटर करते हुए आएंगे, यहाँ से एब्सेंट का बना लेंगे। यहाँ हम वीक ऑफ, देखिए वीक ऑफ भी होता है, 4 दिन संडे मिल जाता है उसमें, तो हम चाहें तो वीक ऑफ को हटा करके एब्सेंट जिस पर हमारा लीव पेमेंट नहीं बनेगा वो हम बना रहे हैं। तो यहाँ पर हमने डाल दिया, जैसे 24 थे तो 4 दिन वीक ऑफ निकल गया, 2 दिन का इनका एब्सेंटी मान लेते हैं, 3 दिन की इनकी एब्सेंटी हम बना लेते हैं और 1 दिन की इन, इनकी एब्सेंटी बना लेते हैं जिस पर इनको पेमेंट नहीं मिलना है। इस तरह से हमने बना लिया। हम चलते हैं यहाँ पर फिर अल्ट के साथ ए करते हैं और हम ओवर टाइम का भी यहाँ पर अटेंडेंस बना लेंगे, कौन कितना ओवर टाइम किया हुआ है। मान लीजिए मोहित ने सात घंटे ओवर टाइम किया, राजीव ने केवल पाँच घंटे ओवर टाइम किया और राजेश ने छः घंटे ओवर टाइम किया। इस तरह से हमने दे दिया। एंटर कर लेते हैं तो आपने देखा अटेंडेंस हमने बना लिया। अब हम चलते हैं Payroll voucher पर, कंट्रोल एफ फोर प्रेस करेंगे, Payroll voucher पर हम आ जाएंगे। आप देख पा रहे हैं डेट हम सबसे पहले मैनेज कर लेंगे कि डेट क्या है, तो इकतीस पाँच दो हज़ार बीस की डेट होगी। यहाँ हम चलते हैं ऑटोफिल, आप देख पा रहे हैं Payroll ऑटोफिल शॉर्टकट वही अल्ट प्लस ए करते हैं और यहाँ पर हम सबसे पहले सैलरी डिडक्ट कराते हैं। अभी आप देखेंगे सारे जो भी एम्प्लॉयज़ हैं सबकी सैलरी ऑटोमेटिक डिडक्ट होकर के आएगी। यहाँ आप डेट जरूर देख लेंगे, एजुकेशनल मोड है तो हम एक पाँच से इकतीस पाँच तक का कर रहे हैं। एंटर करते हुए आएंगे। प्राइमरी कॉस्ट में हम एक साथ सबका सैलरी देखना चाहते हैं, एम्प्लॉय नेम करेंगे, यहाँ पर हम सैलरी पेबल लगाएंगे और जस्ट नीचे आप देखेंगे कंप्लीट सैलरी डिडक्ट होकर के आ गई है। आप देख पा रहे हैं ये जो बेसिक पे आप देख रहे हैं, आप सारे व्यक्तियों की सैलरी आपके सामने प्रेजेंट होकर के आ गई। आप देख पा रहे हैं ये जो बेसिक पे में डिडक्ट हुआ है, पैसा कम हुआ है बिकॉज इन्होंने जो छुट्टी ली हुई थी, ये तीन दिन या दो दिन जो भी था इनका, ये दो दिन एब्सेंट थे, उस एब्सेंटी पर इनका पेमेंट कटा हुआ है, वो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। डेयरनेस भी डिडक्ट हुआ है चूंकि वो अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज़ पर था, छुट्टी के अकॉर्डिंग डिडक्ट हो गया है। और ये सैलरी पर चालीस परसेंट इनका जो भी टोटल अर्निंग बनता है उस पर चालीस परसेंट ये डिडक्ट कर गया आपका। सारी सैलरीज एक्यूरेट आ गई हैं। आप देखना चाहें अगर परसेंटेज के हिसाब से आप इसको मैनेज करना चाहते हैं तो आप देखें <clears throat> सारी चीज़ें यूनिक तरीके से आ गई हैं। आप देखें पंद्रह सौ जो सैलरी एडवांस था वो भी इसमें डिडक्ट कर गया और किसी में सैलरी एडवांस डिडक्ट नहीं किया है। तो इस तरह से सबकी सैलरी आपके सामने प्रेजेंट हो गई। इसको हम यहाँ से एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो इस तरह से हम सैलरी को पेबल करा लेते हैं। फिर हम चलते हैं अल्ट के साथ ए करते हैं और हम अब यहाँ से पीएफ कंट्रीब्यूशन डिडक्ट करेंगे। एंटर करते जाते हैं, एंटर करते जाते हैं, एंटर करते जाते हैं। आप यहाँ एम्प्लॉय नेम करेंगे, यहाँ पर हम कैश देंगे, बैंक से और कैश दोनों कर सकते हैं। चूंकि बैंक की इंफॉर्मेशन हमने डाली नहीं है तो हम यहाँ पर कैश ही कर लेंगे। और डायरेक्टली आप देख पा रहे हैं ये इनका जो पीएफ कंट्रीब्यूशन है वो भी डिडक्ट होकर के आ गया। इस तरह से हम इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये कंप्लीट बहुत ही एक्यूरेट और बहुत ही यूनिक वैल्यू प्रेजेंट होती है। इस तरह से हम फिर करेंगे और यहाँ जाएंगे, यहाँ से हम ESI कंट्रीब्यूशन को डिडक्ट करेंगे, एंटर करते हैं, एंटर करते हुए आएंगे, यहाँ पर हम कैश प्रोवाइड करेंगे। आप देख पा रहे हैं ESI भी डिडक्ट होकर के, जो ESI कंट्रीब्यूशन है जो एम्प्लॉयर का, वो भी डिडक्ट होकर के आ गया। तो इस तरह से हमने सारा कुछ कर लिया। अब बचता क्या है, जो हमारा एडमिन चार्जेस था, तो एडमिन चार्जेस हमको यहाँ नहीं करना है बिकॉज उसे हमें एडजस्ट करना होगा। तो हम चलते हैं यहीं से एफ सेवन प्रेस करते हैं, यहाँ से हम बैक आते हैं और हम अकाउंटिंग voucher में आ जाते हैं और अकाउंटिंग voucher में हम एफ सेवन प्रोवाइड करेंगे तो जर्नल voucher आपके सामने ओपन होकर के आ जाएगा। जर्नल voucher में आप देखें तो यहाँ पर भी ऑटोफिल का ऑप्शन है, other charges autofill, control plus O. तो हम यहाँ से कंट्रोल के साथ ओ प्रेस करेंगे तो ऑटोफिल अदर चार्जेस आ जाएगा आपके सामने। एक पाँच से इकतीस पाँच है प्राइमरी कॉस्ट, बड़े ध्यान से आप देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये ऑप्शन। तो यहाँ से चलते हैं ऑल आइटम करेंगे और जो आपका एक्सपेंसिव लेजर जो हमने बनाया था पीएफ एडमिन चार्ज एक्सपेंसेस का, वो यहाँ पर आ चुका है। एडमिन चार्जेस का जो हमने पे हेड बनाया था पीएफ एडमिन चार्जेस 0.50 ये आ गया। ईडीएलआई कंट्रीब्यूशन और ईडीएलआई एडमिन चार्जेस मैंने आपको बताया कि जो मल्टीनेशनल कंपनीज होती हैं या कुछ ऐसी बड़ी कंपनीज होती हैं जो इसको प्रोवाइड करती हैं, ज़्यादातर कंपनी जिसको नहीं देती हैं, इसलिए इसको मैंने यहाँ नहीं बताया हुआ है। तो हम यहाँ से एंटर करते हैं और एंटर करते हुए हम यहाँ से एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं जो एक फॉर्मेट है टैली में पाँच सौ रुपये एडमिन चार्जेस कटता है, तो जिसको जितना, जिसके फाइल पर जितना एडमिन चार्जेस कटा हुआ है सैलरी के अकॉर्डिंग वो यहाँ पर डिडक्ट कर जाता है। तो इस तरह से इसको हम एंटर करते हुए आते हैं और इसको भी हम एक्सेप्ट करा लेते हैं। तो हमने सारी चीज़ें कर दी, आपने देखा कंप्लीट सैलरी हमने मैनेज कर लिया। अब हम आते हैं यहाँ पर डिस्प्ले करा के देखें, उससे पहले हम क्या करते हैं बैलेंस शीट को चेक कर लेते हैं। आप देखें यहाँ पर करंट लायबिलिटीज़ में आपका शो कर रहा है चौंसठ हज़ार। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आप देखें ये जो आपका EPF जो आपका है लायबिलिटी जिसको आपको देना है, जो एम्प्लॉय EPF लायबिलिटी है वो यहाँ पर शो कर रहा है, जो एडमिन चार्जेज है वो शो कर रहा है, और जो सेल, सैलरी पेबल बना हुआ है वो भी यहाँ पर शो कर रहा है। सारे एम्प्लॉयज़ का सैलरी डिटेल यहाँ पर जो है वो यहाँ पर शो कर रहा है। इसी तरीके से हम यहाँ से चलते हैं पी एंड एल को चेक कर लेते हैं, मतलब प्रॉफिट एंड लॉस को चेक कर लेते हैं। यहाँ एंटर करते हैं, आप देखें एक्सपेंसेस में सारा कुछ आ गया। एंटर करेंगे तो जो सारे एक्सपेंसेस हैं अभी आपने पे नहीं करा हुआ है, तो यहाँ पर देखिए सारे एक्सपेंसेस चूँकि सब डेबिट में ही आपको प्रोवाइड हो रहे हैं, कितना बेसिक सैलरी है, कितना कन्वेंस है, कितना डेयरनेस है, सारी चीज़ें आपके सामने इस तरह से प्रेजेंट हो रही हैं। अगर हमें क्लोजिंग बैलेंस जो अभी हमने पेमेंट नहीं किया हुआ है, अगर हमें क्लोजिंग बैलेंस चेक करना है तो हम यहाँ क्या करते हैं, यहीं पर एफ ट्वेल्व प्रेस करते हैं और ये सेटिंग्स में जाते हैं, हम यहाँ पर येस कर लेते हैं और एंटर करते हुए हम आ जाते हैं और यहाँ पर हम एक्सेप्ट करते हैं। तो आप देख पा रहे हैं क्लोजिंग बैलेंसेस में सारी चीज़ें अभी शो कर रहे हैं बिकॉज इसे हमें अभी पेमेंट करना भी मैंने पेमेंट नहीं किया हुआ है। तो इस तरह से सारे डिटेल्स को आप चेक कर सकते हैं। अब हम चलते हैं आपको यहाँ से दिखाते हैं, पेमेंट करके दिखाते हैं। चलते हैं हम पेमेंट कर लेते हैं। पेमेंट के लिए हम अकाउंटिंग वाउचर्स में आ जाएंगे।
पेमेंट voucher में हम आ गए हैं, पेमेंट voucher में हम हैं और पेमेंट कोई ज़रूरी नहीं आप 31 को ही करें, जो भी डेट को आपको पेमेंट करना है वो पेमेंट का डेट आप सेट करेंगे। यहाँ पर हम अल्ट ए कर लेते हैं पेमेंट के लिए। आप देखें जो आपका यहाँ से हम करते हैं सैलरी पेमेंट हमें करना है एक पाँच इकतीस पाँच, यहाँ जो voucher डेट हो आप उसको डाल लें। यहाँ पर जाएंगे प्राइमरी करेंगे, एक साथ सबका हमें करना है तो हम यहाँ से चुनते हैं सैलरी पेबल और आप देखें यहाँ पर कैश कर देंगे। बैंक डिटेल ये पूछ रहा है, यदि आपको बैंक डिटेल वगैरह प्रोवाइड करना है तो आप उसको करें, अन्यथा नहीं करें तो इसको नो कर देते हैं अभी, because हम कैश पेमेंट करके आ रहे हैं। आप देख पा रहे हैं एक्यूरेट जो उनसठ हज़ार नौ सौ बाईस रुपये तेईस पैसे था सैलरी पेबल, वो आपका यहाँ किसको कितनी सैलरी पे होनी है वो सारा पेबल आपके सामने यहाँ पर प्रेजेंट हो गया। तो इस तरह से इसको हम पेबल करा करके एक्सेप्ट करते हैं। तो इसी तरीके से हम फिर ऑटोफिल पर क्लिक करते हैं और यहाँ से एक एक चीज़ को हम यहाँ से पेमेंट करते हैं। हम पीएफ चालान पर चले जाते हैं, यहाँ पर हम एंटर करते हुए आते हैं और यहाँ पर हम अपना EPF पेबल चुनते हैं और यहाँ पर कैश करते हैं और आप देख पा रहे हैं सबका जो EPF बना हुआ है वो भी डायरेक्टली यहाँ पर पेबल होकर के आ गया है। तो एंटर करते हैं और एक्सेप्ट करते हुए हम यहाँ पर इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। इस तरह से EPF भी पेमेंट होकर के आ गया। तो इस तरह से हमने यहाँ पर पेबल करा लिया। अगर हमें इनकम टैक्स वगैरह का भी पेमेंट करना है, ऐसा कुछ हमने बनाया हुआ है तो उसका भी पेमेंट हम यहाँ से कर सकते हैं। तो आपने देखा, अब हम चलते हैं बैक करके आपको कंप्लीट रिपोर्ट हम प्रोवाइड कराते हैं। डिस्प्ले में आ जाएंगे, डिस्प्ले में आने के बाद आप यहाँ चले आएंगे, नीचे Payroll रिपोर्ट में आ जाएंगे आप, आप स्टेटमेंट ऑफ Payroll पर आ जाएंगे। पे शीट चेक करनी है तो आप यहाँ कंप्लीट पे शीट चेक कर सकते हैं एक साथ सबका। तो आप देख पा रहे हैं बेसिक पे, मैनेजर और सेल्स दो जो ग्रुप बनाया था मैंने, वो दोनों ग्रुप शो कर रहे हैं। आप देख पा रहे हैं बेसिक पे कितना है, कन्वेंस क्या हुआ है, डीए क्या है, एचआरए क्या है, ओवर टाइम क्या है, टोटल जो अर्निंग हुई है इनकी क्या है, उस पर जो ESI वगैरह डिडक्ट हुआ है उसका जो डिटेल है वो आपको यहाँ पर शो कर रहा है। तो यहाँ से हम बैक करके आ जाते हैं इस तरह से। ऐसे ही अगर हम चलते हैं पे स्लिप आप देखना चाहेंगे, पे स्लिप हम सिंगल सिंगल पे स्लिप दिखाते हैं आपको। हम मोहित का पे स्लिप यहाँ से एंटर करते हैं, आप देख पा रहे हैं कितना अच्छा यहाँ पर सारा पे स्लिप कंप्लीटली आपके सामने प्रेजेंट कर गया। और आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो एब्सेंट है, जो आपका ओवर टाइम है, जो आपका प्रेजेंट डेट है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर डिडक्ट होकर के आ गई हैं। जो इन्फॉर्मेशन हमने मोहित का डाला हुआ था उतना आ रहा है, जो इन्फॉर्मेशन नहीं सबमिट किया था वो नहीं आ रहा है। तो इस तरह से सारी चीज़ें आपके सामने प्रेजेंट हो गई हैं। तो इनका जो सैलरी वगैरह आप देख पा रहे हैं, ये होके आपका पूरा पे स्लिप प्रिंट करना है तो यहीं से हम अल्ट पी करके पे स्लिप को प्रिंट भी कर सकते हैं। आप देखेंगे पे स्लिप प्रिंट होकर के आ गई। आप देख पा रहे हैं कितने अच्छे से पे स्लिप जनरेट हो गई है, जो कि हमने केवल सेटिंग वगैरह सब मैनेज किया था, ये टैली ने ऑटोमेटिक सारी सारी चीज़ें इसने डिडक्ट कर दिया। इसमें जो कंट्रीब्यूशन हुआ है वो आपके सामने यहाँ पर प्रेषित हो रहा है। आप इसको भी आसान सब समझ सकते हैं और देख सकते हैं। आप देखें यहाँ एंट्री जो आपका ESI कंट्रीब्यूशन है यहाँ पर आपका शो कर रहा है। तो आप देखें सारा डिडक्शन आपके सामने प्रेजेंट हो गया है। तो इस तरीके से हम बिल को भी प्रिंट कर सकते हैं और इसी तरीके से हम राजीव में जाएंगे। राजीव का डिटेल आप देखेंगे एक सिंगल सिंगल पे स्लिप के लिए इस तरह से आ रहा है। अब देखिए राजीव में हमने कुछ डिटेल डाला हुआ था, जितनी डिटेल्स हमने डाली थी वो डिटेल्स यहाँ पर शो हो गई हैं और सारा कुछ आपके सामने प्रेजेंट होकर के आ गया है। तो ये है आपका कंप्लीट Payroll, कंप्लीट डिटेल्स के साथ Payroll आपका। इस तरह से अगर इसे हमें प्रिंट करना है तो अल्ट पी करके ये पे स्लिप भी हम निकाल सकते हैं। आप देख सकते हैं ये पे स्लिप भी आपके सामने रिप्रेजेंट हो जाती है। तो यहाँ पर आपका जो टोटल अर्निंग होता है इकतीस हज़ार सात सौ पचास इनको मिलना था, जो इनका टोटल अमाउंट पेबल बना उनतीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये। ये यहाँ पर नेट अमाउंट आपका चौबीस सात सौ तैंतालीस अमाउंट, ये ग्रॉस सैलरी इनकी इतनी बनी, लेकिन इनको जो अमाउंट पेबल होगा वो चौबीस हज़ार सात सौ तैंतालीस रुपये तिरपन पैसे होगा। तो इस तरह से हम देख पाएंगे सारे। अगर हमें इकट्ठे सारे देखने हैं, सारी डिटेल देखनी है तो हम मल्टी पे स्लिप पर जाएंगे और यहाँ पर हम इसको चुनेंगे, यहाँ पर आल कर लेंगे तो सभी की पे स्लिप आपके सामने आ जाएगी। एक एक करके हम यहाँ से देख सकते हैं। इससे राजीव का देखना है तो हम राजीव का देख लेंगे। इसी तरीके से हमें मोहित का देखना है तो हम मोहित का पे स्लिप चेक कर लेंगे। राजेश का पे स्लिप चेक करना है, राजेश का पे, सारी सारी चीज़ें हम इस तरह से चेक कर पाएंगे। बैक करके आते हैं। तो ये था आपका कंप्लीट Payroll. आपने देखा किस तरीके से हमने सारी चीज़ें करके दिखाई ट्रांसपेरेंटली तरीके से। तो आप कोई सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी। यदि कोई भी दिक्कत रहेगी तो आप Video को रिवाइंड करके देख लीजिएगा, एक से दो बार Video देख लेंगे तो सारे कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। आई होप आपको Video बहुत अच्छी लगी होगी। यदि Video अच्छी लगी हो तो Video को लाइक करें, शेयर करें तथा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट Video के साथ, तब तक के लिए Thank you, जय हिंद।